Hello everyone and welcome back to my youtube channel तो फिन आप लोग लिए पर काफी एची hiring update आ रही है और इस वीडियो में क्या पताना वालों पता है जिसे आप लोग बहुत सब्सक्राइब करते होगे तो आपके पास yellow का एक mail देखने को आता है बहुत सा लोग ऐसे जो बोलते हैं हम तो apply करते हैं हमारे पास क्यों नहीं exam के mail आते हैं वो भी discuss करेंगे इस वीडियो में अपने exam के mail क्यों नहीं देखने को मुझे करते हो जिसमें कि फिन आपको जो yellow registration complete करने पड़ते हैं अब yellow form क्या है वो भी discuss करेंगे इस वीडियो में और बता दू अगर आप लोग को yellow के link चीए तो बता दू आप लोग पुझे मुझे पस्रेश्ण दी मुझे message करना लाइक आप लोग comment भी कर सकते मुझे instagram पर instagram पर लिए telegram पर मुझे DM करना में जो लोग मुझे instagram पर sorry telegram पर जो मुझे DM करेंगे मैं उनको yellow का जो है second distribution का link आप लोग को send कर दूँगा या फिर आप लोग जो है इस वीडियो में आप लोग 50 comment 50 likes कर देना ठीक है 50 likes देसी complete हो जाएगा मैं आप लोग को ये लोग का जो link है जो सभी लोग उसमे link fill up कर सकते हो मेरे पास available है आप लोग पहले comment करना comment करना कि आप लोग को चाहिए कि नहीं और अगर चाहिए तो प्रिस आप लोग 50 likes कर देना तभी में उस link को आप लोग बिश में share कर दूँगा ठीक है नी तो फिर देखो मेरे को हमको जब यहां से कुछ benefits होगा न तो मैं आप लोग क्यों help कर आई है कि आप लोग में वीड वीडियो क्रियेट कर रहा हूं वीडियो अप्लोड कर रहा हूं तो आप लोग मेरा help कर होगे डेफिनेटी यावी help you 100% अगर आप लोग में अपना 100% दूँगा तो मैं आप लोग को यह लोगा रिशेशन लिंक आपको में share कर दूँगा अपने टेलिग्राम ग्रूप में आपको अप्लाइ करोगे ना आपको पास कुछ इस तरह का एक्जाम के में लाएंगे इस को IBM action required IBM coding assessment और यहां पर रिखा रहा है thank you for exploring IBM IBM to help you better understand the level of programming coding language and ability to we would like to invite you to complete the coding assessment you will present a multiple choice question or coding interface to solve challenges तो अगर आप लोग करोगे मैं आपको इस पर चार रूल बताऊंगा पहला आपका होगा देख सट्यों एसी का होगा एस्टे सिस्टम इंजिनियर देना आपका होगा देना आपका एस्टे स्टेटरोल होगा चार लिंक देने वाला हूं और यहां पर यहां पर इसके सिस्टम इंजिनियर का जो पहले आपको पर नहीं आते हैं वह भी डिसकेस करेंगे ठीक है जो है आप लोगों को सी घंच करते हूँ तो यहां पर क्लिक करना है 1.0 कर ना थापको निचा आरे तो यहां पर आपको मिलेंगे दो PDF के लिए कि यहां देख सकते हो PDF No.1 पीडिएक नंबर टू आप लोग क्या करना बैसे इन दोनों PDF को अपने पास सेव कर लेना कैं इन के यह मैंने सारे के सारे material को मैंने share कर रखा है कि क्या क्या प्रेशन करने क्या पढ़ने को बहुस सा लोग पूछ रहे सर के पूछ रहें सर आप कोडिंग मेटिर नहीं share किया हो तो मैं अलुड़ी share कर चुका हूं बत आप लोगोंने मेरा जो है साइट को follow up नहीं किया अच्छे से तो आप लोग नहीं मिल रहा हूँ लेकिन हाँ इस साइट में आपको सारे के सारे questions repeated पूछे गए जो पूछे गए आप लोगो सारे के सारे यहां पर अगेलवल है और इसके बाहर coding questions नहीं पूछे जाते हैं तो आप लोग इसली जो exam को crack कर सकते हो मैं चार वर बताऊंगा पहला आपका है process analyst risk and compliance का दूसरा आपका associate system engineer third one is your process associate and fourth and last one is your software developer और जैसे apply करते हो वैसे apply करना और apply करने के बार आपके पास एक mail देखने को आएगा जिसमें कि आपका mention किया हो रहेगा reference id बोल कि मैं आपको दिखा दू किसा अपस mail देखने को आएगा तो once you apply आपके पास एक mail देखने को आएगा जिसमें कि आपका mention किया रहेगा IBM candidate reference number जब आप मेल आएगा तो मैं आपको दिखा दू किसरे का mail देखने को आएगा आपके आपके लिखा रहेगा your reference number तो इस reference number को आप लोग copy करना मेरा मत copy करना आप लोगो mail आएगा उसको पेश करना जोब आएडी क्या है जिसे आप लोग आएडी विपर मैंटेशन किया वरेगा है ना कि अप्लाइ करना इंटार्ण प्रोजेक्ट के लिए अप्लोग करना आपके आप लोगों आप लोगों करना है तो आप लोगों करना है कुछ भी डावटे कोमेंटरे पूछे ला मिलते देसे विंटिलन जाहें हिंचे भायरत